सिरसा जिले के बनी गाउं में सीम के जन समवाद के दोरान एक ऐसी घटना घटी जिसकी गूंच पूरे हर्याना में सुनाई दी वीडियो में आपको एक महिला सीम के सामने अपनी समस्या बताती दिख रही होंगी लेकिन जब सीम उस महिला को रोकते हैं तो वो अपना दुपटा उतार कर सीम के पैरों में फेक देती है इसके बाद महिला को बलपूरवक स्टेज से नीचे उतार दिया जाता है इस महिला की पहचान बनी गाउं की सरपंच नैना जोरड के रूप में हुई है हर्याना तक की ओर से हमारे समवादाता बलजीत सिंग ने इस पूरी घटना को लेकर सरपंच नैना से बात की और पता लगाया कि आखिर क्यों एक महिला सरपंच अपना दुपटा सीम के पैरों में फेकने पर मजबूर है आगे आप खुद सुनिए कि नैना जोरड ने ऐसा क्यों किया था परदेश के मुख्यमंतरी मनौरलाल खटर का तीन दिवसिये दोरा सिर्सा का खतम हो चुका है कल गाउं बनी के अंदर जो यहां की सरपंच चाय शिरी मती नैना जोरड उन्होंने अपना मांग पतर रखा लेकिन बीच में ही मुख्यमंतरी के टोकने के बाद उन्होंने अपना दुपटा उनके पैरों में रख दिया लेकिन उसके बाद उन्हें बल पूर्वक स्टेश से उतार कर घर में नजर बंद कर दिया गया आज उनके पास पहुंचे हैं उनसे पूछते हैं कि क्या आफ्टर आल क्या वज़ा रही इस सारे मामले की नमशकार मैं सर ग्राम पंचायत बढ़ी से सर पंच नेना जोड बोल रही हूं सर मैंने सीम साब के आने के लिए सारा अरेंज्बेंट किया हमने कोई इनको काले जंडे नहीं दिखाये सब पुलाइटली हमने सारा कुछ किया मेरी समश्या वो राजा हैं उनका फर्ज बनता है हम परजा हैं कि हमारी समश्या सुने वो समश्या सुनने के लिए आ रहे हैं वो जन्द समवाद कर रहे हैं वो सब की सुन रहे हैं तो मैला सर पंच की नहीं सुनेंगी सर पंच भी गाम का मुख्या आदमी होता है आप बड बेटी पड़ाओ, तो एक आप अपने देश की बेटी की समश्या नहीं सुन सकते, आज से तीन महिने तेरा दिन पहले मेरे पती पे कातिला नाम ला हुआ, उसमें इनको तीन सीवियर फ्रेक्चर, इनके एक साथी को सिर में आठ टांके, एक साथी को गंबीर चोट, एक साथी को चेहरे पे पांस टांके और एक सीवियर फ्रेक्चर था, तो अभी तक उनकी कोई गिरफतरी नहीं है, दोशियों की उल्टी हम पे ही चार सो बामन लगा दी गई है, सुप्रीम कोर्ट ने भी आतमरक्षा का अधिकार दे रखा है, उनकी तो पहले से प्लेनिंग थी, इस पे अधिका मतरी ने आपकी लिए बात सुनी नहीं सुनी, मुझे नहीं पता क्यों नहीं सुनी, वो तो उनको पता होना चीए ना, कि मैंने कुछ सी पालिटी के खिलाफ या कुछ नहीं बोला, मैं तो अपनी समश्या बता रही थी, जैसे मैं आपको बता रही हूँ, वैसे नहीं जो जड़प हुई है वो गली में हुई है उनके पास बड़ी बड़ी कुलाडियां थी तो इन्होंने बचाव के लिए जो कुछ किया उनको मामूल एक जने को मामूली एक दो जने को मामूली चोट जो लगी है उसको उनको फ्रैक्चर बता है गया है और हमारे जो फ्र आदमी वो जो दोशी है विनोध पुत्र जस्पाल वो 25 जनवरी को पंचायत गर में मुझे पर हमला करने के लिए लोई की रोड लेके पंचायत गर के अंदर आया था मैं कोई नाम नहीं लोगी मुझे नहीं बता इस बारे में मुझे नहीं बता कुछ भी मैंने प्रोग्राम में कोई खलल नहीं डाली मेरे हस्बेंट के साथ जो कातिलाना हमला हुए है उनकी वीडियो सब मैं आपको मतलunion उपलब्द करवा सकती हूँ सारे सबुट हैं सब केस चल रहा है हमारा मेरा कोई वर नहीं था मेरे को कोई सीन क्रियेट नहीं करना था वो सब है हमारे पास इनको चोट लगी हुई है सब है सारी नहीं करी जी कभी हमारा पहले डबो वाली में केस था वान चकर मरवाते मरवाते अब सिरसा में वेज दिया गए हमें फिर 452 हमारे उपर किस बात की फिर सर आप मेरी पूरी बात सुनिये 25 जनवरी को वो आदमी विनोध पुत्र जस्पाल रोड लेके पंचायत गर में मुझे पास तो उसी दिन शाम को मेरे असमें ने करी वाला चोकी में ये एफ आई यार दर्ज करवाई इस आदमी से मेरे को जान का खत्र है ना ही तो उसको पाबंद किया गया ना ही उस पे कारवाई की गई ठीक नो दिन बाद तीन फरवरी को उस आदमी ने काति लाना हमला कर दि पूरी तो आप कोर्ट की शर्ण में क्यों नहीं जाते हैं कोर्ट की शर्ण में आपको पता है कोर्ट में हमारे कितने केस पेंडिंग पड़े हमारे पूरी कोर्ट में कितना दबाव है पूरे इंडिया में कोर्ट में भी क्यों ऐसी क्या इतना बड़ा क्या है जो पुलिस नियाए नहीं कर पारी। पार्टी के साथ कोई रंजिश नहीं है, मेरा किसी के साथ कोई जगड़ा नहीं है। उन्टार सब्सकिरे नहीं है, मेरा किसी अ कर दोगा नहीं किसी के साथ किसी कोई आहीं है। झाल झाल